कल से आगे चलें। Example one I prove that if P and Q both are odd primes and Q divides this, यहाँ पर पी भी प्राइम है ओड और क्यू भी ओड प्राइम है, तो या तो क्यू थ्री होगा या Q two K P plus one होगा for some integer K. It is given that two की power P is congruent to minus one mod Q का, इस लाइन से लिखा क्योंकि क्यू इसको डिवाइड करता है, यहाँ से लिखा। स्क्वेयरिंग बोथ साइड ये आ गया। इसका मतलब होगा order of two mod Q is either two P और टू पी, यानी कि इसको डिवाइड करना है। यस, तो टू का ऑर्डर क्या होगा? टू पी को डिवाइड करने वाली चीज आइदर टू पी और टू पी। कई बच्चे कह सकते हैं टू पी को वन भी डिवाइड करता है। बच्चों टू की पावर यदि हम वन कर देते, इसका ऑर्डर वन होता, तो two is congruent to one, तो यहाँ से क्यू की वैल्यू वन आ जाती, जबकि क्यू की वैल्यू कम से कम से कम थ्री हो सकती है, क्योंकि आपने कहा P and Q are odd prime. अब इस बात से दोबारा चल रहा हूं मैं। ये बात क्या कहती है, we say that the order of two can not be P. हमारे पास पॉसिबिलिटी थी टू पी और टू पी, वैसे तो टू पी का डिवाइजर वन था, ये खत्म हुई। इस लाइन ने ये पॉसिबिलिटी रिमूव करी कि ऑर्डर पी नहीं हो सकता, तो हमारे पास दो पॉसिबिलिटी बची, आइदर टू और टू पी। यदि पी, यदि ऑर्डर टू होता तो ये पॉसिबिलिटी कहती है क्यू की वैल्यू कितनी होती, थ्री। नेक्स्ट, और यदि टू का ऑर्डर क्यू होता, क्यू टू का ऑर्डर टू पी होता मोड क्यू, फिर सुनो मैंने क्या कहा है, यदि टू का ऑर्डर टू पी होता मोड क्यू तो टू पी फाइव क्यू को डिवाइड करता। क्यों फाइव क्यू? क्योंकि टू की पावर फाइव क्यू कॉन्ग्रुएंट होता है वन मोड क्यू। और यहां पर ये क्यों होता है? क्योंकि टू और क्यू का जीसीडी वन है, because Q is a odd prime. इसकी वैल्यू हो जाएगी Q minus one, then two P इसको डिवाइड करेगा, तो इसका मतलब this is two P K, ये किसके इक्वल होगा? टू पी के। यहां से क्यू की वैल्यू क्या आएगी? Two P K plus one. Next question, find the smallest divisor of divisor Q which is greater than three.
for each of these integers. इसमें हम ऊपर वाली चीज का यूज करेंगे। ऊपर वाली क्वेश्चन क्या कहता था, यदि क्यू टू पी प्लस वन को डिवाइड करता है या तो क्यू थ्री या टू के प्लस वन टाइप का होगा। यहां पर आपने तीन से बड़ा लेना है तो इसका मतलब जो इसका डिवाइजर होगा टू के पी प्लस वन टाइप होगा। इस पार्ट में ध्यान से देखें तो इस पार्ट के हिसाब से पी है ट्वेंटी नाइन, तो हमारा जो डिवाइजर बनेगा वो क्या बनेगा, टू पी के प्लस वन। तो मिनिमम से यानी पी की वैल्यू तो ट्वेंटी नाइन है, मिनिमम से मिनिमम वैल्यू भी क्या बन सकती है, वो बनेगी फिफ्टी नाइन। हम चेक करेंगे क्या फिफ्टी नाइन इसको डिवाइड करता है। टू की पावर सिक्स चौसठ आएगा, इससे डिवाइड करेंगे फाइव रिमाइंडर आएगा। क्यूबिक बोथ साइड, तो इसका आंसर कितना आ जाएगा, क्यूबिक बोथ साइड, तो यहां सात आ जाएगा। ये अट्ठारह, फिर हमने कितनी पावर निकाली, पांच, तो अब देखिए क्या होगा, अट्ठारह और छह चौबीस और पांच उनतीस, उनतीस लेते हैं तो हमारे पास आ गया ग्यारह सौ बीस, ठीक है जी। अब इसमें आपने कितना ऐड, ऐड किया वन, तो ग्यारह सौ इक्कीस, वो फिफ्टी नाइन से पूरा डिवाइड, तो यस फिफ्टी नाइन इसको डिवाइड करता है। सिमिलरली आप इस केस में आप प्रूव करोगे कि फोर्टी, इस केस में ना जब टू पी के प्लस वन निकालोगे तो उसमें जो आपको डिवाइजर जैसे यहाँ पे फिफ्टी नाइन आया था, इस केस में एटी थ्री निकल के आएगा। नेक्स्ट, अब क्वेश्चन है one J A, for any prime P prove the following. हमें प्रूव करना है कि ये चीज तीन से कभी भी डिवाइड नहीं हो सकती। और दूसरी बात ये प्रूव करना है कि has a prime divisor which is greater than P. ऊपर वाले में कह रहे हो तीन इसका डिवाइजर नहीं है, अब यहाँ कहते हो यहाँ इसका पास एक डिवाइजर है जो ग्रेटर देन क्या है P. From the previous problem deduce that there are, यानी कि इससे करना है, there are infinitely many primes. एक एक करके चलते हैं, बहुत आसानी से सवाल का जवाब देंगे। इस टू पी प्लस वन को लिखा पी इज, फिर बता रहा हूं, prime greater than three, it means odd prime. इसको लिखा टू की power P minus minus one की पावर पी, यहां लिखा टू माइनस माइनस वन, यानी थ्री को लिखा। ये एक्चुअली में इसका एक्सपेंशन है। हम बड़े ध्यान से बातें करते हैं। माइनस टू जो है कॉन्ग्रुएंट टू वन होता है और टू की power two congruent to one होता है मोड थ्री में, जैसे ये लिखा नीचे, दोनों तरफ टू की पावर टू से गुणा कर देंगे तो ये यहां पहुंचे।
मैंने क्या कि इधर तो गुणा किया आपने वन से, इधर इसको गुणा किया, इसको किया, मैं कह रहा हूँ वन से, इसको किया टू की पावर टू से, तो टू की पावर माइनस थ्री भी माइनस वन, तो ये एक सीरीज बन गई, दूसरी सीरीज ये बन गई। ये जो सीरीज ऊपर वाली है ना, ये माइनस माइनस वाली टर्मों को चेंज करके सबकी जगह पर क्या ले आएगी, वन। और ये सीरीज क्या करेगी, ये प्लस वाली जितनी टर्में थी सबकी जगह वन आ जाएगा। टोटल वन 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 इसमें कितनी टाइम आएगा जी, पी टाइम्स, तो यहाँ पर पी आ जाएगा, क्या जाएगा, पी। आपने ऊपर कहा है पी इज ए प्राइम, तो ये तीन से तो कभी डिवाइड हो ही नहीं सकता, तो it means इसका आंसर कभी भी कॉन्ग्रुएंट जीरो नहीं आएगा, और कॉन्ग्रुएंट जीरो नहीं आएगा तो आपने प्रूव कर दिया कि this term is not divisible by three. ठीक है, अब बी पार्ट हमने क्यों, अब आपने प्रूव करना है कि इसका एक प्राइम डिवाइजर होगा जो पी से बड़ा होगा। मैंने Q is odd prime such that वो इसको डिवाइड करता है, इसका मतलब थ्री छोड़ देंगे तो भी डिवाइड करेगा, क्योंकि क्यू अभी थ्री छोड़, थ्री छोड़ने पर भी इसको डिवाइड करेगा, वन बाई थ्री है, where P and Q are odd primes. पीछे एग्जाम्पल बताया था उसमें इस कंडीशन कहते हैं या तो क्यू तीन होगा या टू पी के प्लस वन होगा। फ्रॉम लास्ट पार्ट आपने कहा था कि तीन तो इस चीज का डिवाइजर हो ही नहीं सकता, तो हमारे पास एक ही पॉसिबिलिटी बची कि वो divisor two K P plus one type का होगा। यदि के की वैल्यू एक भी हो जाती है बच्चों तो भी वो डिवाइजर पी से बड़ा हो जाएगा और हमारा क्वेश्चन सॉल्व हो गया। अब इस चीज का हम फायदा उठाते हुए ये प्रूव करना चाहते हैं कि नंबर ऑफ प्राइम्स क्या होते हैं, इनफाइनाइट। बच्चों हमने मान लिया कि पी वन एक आर्बिट्रेरी प्राइम है जो तीन से बड़ा है, ये नंबर इससे बड़ा होगा। लास्ट पार्ट में आपने कहा कि इसको डिवाइड करने वाला एक प्राइम मिलेगा जो पी वन से बड़ा होगा। इसका मतलब आपको जो प्राइम मिला उसका नाम आपने पी टू रख दिया, यानी we are able to find a prime which is greater than previously find prime. यदि इस प्रोसेस को हम कंटिन्यू रखते हैं तो फिर हम P three P four ultimately हमें क्या मिलेगा, number of primes are infinite. ठीक है, क्लियर। अगला देखिए, find all the prime P such that P divides this. ऐसे सारे प्राइम ढूँढने हैं जो पी इसको डिवाइड करे। इसी प्रकार इसके लिए करना है। चलो करते हैं कोशिश। यदि पी दो है तो ये चीज पांच होगी और ये चीज तीन होगी। टू जो है इस ना तो इसको डिवाइड करता है ना इसको डिवाइड करता है। पी ऐसा प्राइम नहीं है जो ना इसको, यदि पी टू है तो इसको भी डिवाइड नहीं करेगा, इसको भी डिवाइड नहीं करेगा। आगे चलते हैं।
Further assume that p is prime greater than equal to two, two और पी का जीसीडी वन होगा, Fermat थ्योरम से ही आ जाएगा। टू की पावर पी प्लस वन कितना आ जाएगा, p plus one mod three. यानी कि मतलब क्या है, ये चीज जीरो जब आ सकती है जब ये तीन हो। This is zero only if p is three. तो यहाँ पर हमारे पास एक ही possibility, the three is the only prime p such that p divide this. Next यदि माइनस वाला का केस लेते हैं तो टू मोड माइनस वन क्या आ जाएगा, वन आ जाएगा मोड पी। तो ये पी इसको डिवाइड इस यहाँ जीरो कब ला सकते हैं, जब पी खुद वन हो, but p is a prime. तो इसको डिवाइड, जो ये चीज थी ना, इसको यदि पी डिवाइड करता है तो पी शुड बी थ्री, और इसको डिवाइड करता है तो जहाँ पर पी प्राइम हो इसको कोई भी नहीं, और इसमें एक मिलेगा और उसका नाम क्या आएगा, थ्री। ओके, तो आज के लिए इतना ही। Next soon we will discuss theorem two.